तो एक बार aloo gobhi ki sabji आप इस तरह से बना के देखिए, यकीन मानिए ये सबको बहुत पसंद आने वाली है। सिंपल इंग्रेडिएंट से आज इसे हम बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो चलिए जो गोभी है इसे हम कट कर लेंगे। 500 ग्राम के करीब गोभी ली है और इसे हम इस तरह से अलग कर लेंगे, इसके जो फ्लोरेट्स है वो। और गोभी को साफ़ करने के लिए हमेशा गुनगुना गर्म पानी लेना है, क्योंकि इसमें कभी-कभार कीड़े भी होते हैं। तो गोभी के जो फ्लोरेट्स है इसे हम अलग करके गर्म पानी में डाल देंगे। 15 से 20 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। तो गैस पे पानी चढ़ाया है और उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और हल्दी। पानी को थोड़ा सा उबालेंगे और अभी ये जो साफ़ की हुई गोभी है इसे इस उबलते पानी में डालेंगे। इसके साथ इसमें मैंने आधा कप जितने फ्रेश मटर लिए हैं। गोभी के साथ मटर का कॉम्बिनेशन बहुत मस्त लगता है। और ये जो गोभी और मटर है इसे हम उबलने देते हैं 5 मिनट के लिए। इसे हमें 75% तक कुक करना है। जो गोभी है ये, इसे हमें बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं करना है। तो चलिए ये कुक हो चुका है, इसे हम निकाल लेंगे एक स्ट्रेनर में। तो सब्जी के लिए एक मसाला रेडी करते हैं। तो प्याज, अदरक, लहसुन और टमाटर डालेंगे एक ब्लेंडिंग जार में और इसे हम एकदम स्मूथ ब्लेंड कर लेंगे। कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। छोटी साइज़ का आलू लिया है और इसे इस तरह से हम कट कर लेंगे। जिस साइज़ का हमने गोभी कट किया है उसी साइज़ का आलू कट करेंगे और इसे हम फ्राई करेंगे तेल में जब तक कि अच्छे से फ्राई हो जाए अंदर से। तो आलू जो है फ्राई हो चुके हैं। तो अभी इसी गरम तेल में हम ऐड करेंगे राई, जीरा, थोड़ी सी हींग, तेज पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च। तो जब राई और जीरा अच्छे से चटक जाएंगे इसमें हम अपना टमाटर वाला मिक्सचर जो है वो डाल देंगे। और अभी इसमें थोड़े से रूटीन मसाले ऐड करेंगे। तो हल्दी पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। इसके साथ इसमें धनिया जीरा पाउडर जाएगा 2 बड़ा चम्मच भर के। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। और अब इस मसाले को हम थोड़ी देर के लिए पकने देते हैं जब तक कि इसमें से जो ऑयल है वो रिलीज़ हो जाए। इसे ढक के 2 से 3 मिनट के लिए हम पकने देंगे। तो यहाँ पे जो ऑयल है वो रिलीज़ हो चुका है, सेपरेट हो गया है मसाले से। तो सिंपल इंग्रेडिएंट से इस मसाले को हमने बनाया है, लेकिन फिर भी आप इसकी रंगत और टेक्सचर देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। 2 मिनट के लिए इसे उबलने देते हैं और जैसे इसमें एक उबाल आ जाएगा इसमें हम अपनी गोभी ऐड कर देंगे मटर और आलू के साथ। तो अगर आपको ये aloo gobhi की रेसिपी पसंद आ रही है, इसे देख के आपके मुंह में भी पानी आ रहा है, तो जल्दी से यमी टाइप कर लीजिए ताकि मैं आपको thank you बोल सकूं। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए और ऐसी यमी रेसिपी के लिए आप जल्दी से मेरे पेज को भी फॉलो कर लीजिए। इसे हम 2 मिनट के लिए ढक के पकने देते हैं और आखिर में इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी और थोड़ा सा पाव भाजी मसाला।
और फिर इसे हम गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ। तो यहाँ पे हमारी एकदम tasty aloo gobhi ki sabji बन के तैयार है। इसे आप सर्व करिए गर्मा गर्म रोटी या तो पराठे के साथ। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो जल्दी से वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और फॉलो कर लीजिए। तो जल्द मिलेंगे ऐसी यमी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।